हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू माई चैनल लता की लाइबरेरी आज मैं आपके साथ बहुत ही खुबसूरत पैटर्न सियर करने जारी हूँ इस पैटर्न को आप लेडी स्वेटर, कार्डिगन, कोटी, जैकेट, हाफ स्वेटर, बच्चों के ओल प्रोजक्ट, कैप, शौल, ब्लैंकेट आदि में इसके अलावा आप इस pattern को girls sweater, girls top, long sweater, half sweater आदि में apply कर सकते हैं बनके बहुत ही खुबसुरत हमारा यह pattern आ जाता है front side से हमारा यह pattern बनना start होता है सबसे पहले में अपने project के हिसाब से फंदे डालेंगे फिर कोई सा भी border pattern बनाके complete करेंगे border pattern का link में आपको नीचे description box में दे दूँगी border pattern complete होने के बाद front side से हमारा यह pattern बनना start होता है इस pattern को बनाने के लिए हमने 6 के multiple में फंदे डालने है पलस हमने 4 फंदे extra डालने 10 नंबर की सलाई में हमने इस pattern को बना लेने है अब हम अपना pattern बनाना start करते हैं तो देखे border complete होने के बाद देखे front side से pattern की first row first row में देखे पहला फंदा उतारेंगे धागा अपनी side करेंगे और front side से हमने first row को उल्टा बुनते हुए complete करने ये देखे ये front side से हमारी pattern की first row complete होई first row को हमने उल्टा बुनते हुए complete किया back side से देखे second row अब second row में देखे पहला फंदा उतारेंगे next फंदा उल्टा बुनेंगे अब देखे next हमने 6 फंदों में pattern डालना है तो देखे हर एक फंदे को हम triple roll करके बुनेंगे तो देखे एक दो तीन इस तरह किसे सलाई में हम तीन बार धागे को लपेटेंगे और ये एक फंदा बुन लेगे यही process हमने next फंदे में भी repeat करना है तो देखे धागा अपनी ही side रहेगा अब देखे सलाई में धागे को ऐसे तीन बार लपेटेंगे एक दो तीन फिर इस फंदे को बुन लेगे ये देखे finished एक दो तीन एक दो तीन फिर नेश्ट देखे यही process repeat होगा एक दो तीन हर एक फंदे को हमने triple roll करके बुन लेना है एक दो तीन ये देखे ये 6 फंदों को हमने triple roll करके बुन दिया अब इनी 6 फंदों का process हम आगे repeat करेंगे हमारे project के हिसाब से हमारे second roll में जितने भी फंदे होगे हमने यही process बार बार repeat करते जाना है अब देखे नेश्ट हमने 6 फंदों को भी triple roll करके बुनना है तो देखे धागा अपनी ही side रहेगा अब देखे तीन बार सलाई में धागा लपेटेंगे एक फंदा हो गया फिर देखे नेश्ट यही process repeat होगा हर एक फंदे को हम triple roll करके बुनेंगे नेश्ट देखे एक दो तीन इस तरीके से सलाई में तीन बार धागे को लपेटेंगे और एक फंदा बुन लेंगे फिर नेश्ट यही process repeat होगा एक दो तीन फिर नेश्ट एक दो तीन यह देखे फिर हमने 6 फंदों को triple roll करके बुन दिया अब हमारे प्रोजक्ट के हिसाब से जितने भी फंदे होंगे हमने सेम प्रोसिस को repeat करते जाना है और वैक साइट से second row को complete कर देना है लाश्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे तो देखे वैक साइट से second row complete होगी अब देखे थार्ड रो अब थार्ड रो में देखे पहला फंदा उतारेंगे नेश्ट फंदा सीधा भुन लेंगे धागा पीछे ही रहेगा अब नेश्ट देखे एक एक करके छै फंदों को सिंगल करेंगे एक दो तीन चार पांच छै यह देखे यह छै फंदों को हमने सिंगल कर दिया अब देखे जो यह पीछे के तीन फंदे हैं इनको देखे आगे के तीन फंदों के उपर से ले जाके इस तरीके से ट्विस्ट कर देगे एदेखे अब इन छै फंदों को हम एक एक करके बुनेंगे तो देखे एक दो तीन चार पांच छै यह देखे अब नेच्ट हम सेम प्रोसिस रिपीट करेंगे अब देखे नेच्ट हम छै फंदों को सिंगल करेंगे देखे इस तरीके से एक दो तीन चार पांच और छै यह देखे यह छै फंदों को हमने सिंगल कर दिया अब देखे जो पीछे के तीन फंदे हैं आगे वाब आले तीन फंदों के उपड से उतार के ट्विस्ट कर देगे तो देखे यह लेफ्ट नीडिल में पीछे के तीन फंदे इस तरीके से उठाएंगे और देखे जो right needle में आगे के फंदे हैं इन फंदों के अंदर से देखे इस तरीके से ऐसे लाएंगे और ये हमारे 6 फंदे twist हो गए ये देखे अब इनको हम एक एक करके बुनेंगे एक दो तीन चार पांच छे ये देखे अब देखे हमारे project के हिसाब से third row में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही process बार बार repeat करते जाना है और last में हमने दो फंदे सीधे भुन लेने एक दो ये देखे अब दिखे बैक साइड से fourth row पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने fourth row को उल्टा भुनते हुए complete कर लेने कर दो कर दो कर दो फंदे हमने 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 जाए प्रुनते हमने जाए जाए लोग्या है बैक साइट से हमारी फोर्ट रो कम्प्लीट हो गई आप देखे फ्रंट साइट से फिप्त रो अब फिप्त रो में हमारा पैटन रिपीट होगा देखे यहां पे रिपीट रो पहला फंदा उतालेंगे धाग अपनी साइट करेंगे फ्रंट साइट से हमने फिप्त रो को फर यह देखिए यह फ्रेंट साइड से हमारी फिप्तरों कमप्लीट हुए फिप्तरों में हमारा पैटन रिपीट हो रहा था अब हमने इनी चार्च लायों के पैटन को बार बार रिपीट करते जाना है और बनके देखे हमारा पैटन कुछ इस तरह से आ जाएगा यह देखे बहुती सुन्दर बहुती आसन पैटन है आप इसे औल प्रोजक्ट में करते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक करें सियर करें कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नहीं हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना न भूलें थेंक्यू करें दो